Hey hi everyone, इस वीडियो में हम शुरू करेंगे chapter three of class six science, that is fibre to fabric. So हमें देखना है कि कैसे फाइबर से यार्न बनता है, धागा बनता है और धागे से फिर हम जो कपड़े पहनते हैं वो बनते हैं। तो इस प्रोसेस को हम इस चैप्टर के थ्रू देखने वाले हैं। आई होप आपको समझ आ जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं without wasting any time. That सबसे पहले हम देखेंगे कि फाइबर्स के टाइप्स कितने होते हैं। So there are two types of fibres, one is natural and second one is synthetic. Okay, natural कौन से होते हैं? जो हमें नेचुरली ऑब्टेन्ड होते हैं फ्रॉम प्लांट्स या फिर एनिमल्स, उनको हम बोलते हैं natural fibres. Next is synthetic fibres. Synthetic fibres होते हैं आर्टिफिशियल, जो कि हम लैब में क्रिएट करते हैं by the help of chemicals. Chemicals का यूज़ करके जब हम फाइबर्स को बनाते हैं उसको हम बोलते हैं सिंथेटिक। अब वन बाय वन उनके एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि नेचुरल फाइबर में सबसे पहले आता है कॉटन एंड जूट, जो कि हमें प्लांट से ऑब्टेन होता है। Next is animals. Animals से हमें कौन से ऑब्टेन होते हैं? वूल और सिल्क। नाउ ओपनिंग क्वेश्चन है इस लेक्चर का आपके लिए कि व्हाट इज़ एपीकल्चर, इसमें किस चीज़ की रियरिंग की जाती है, तो आपको ये आंसर करना है। एंड प्लीज़ ट्राई कि जो भी वीडियो देखता है वो सभी इस क्वेश्चन को आंसर करने की कोशिश करें। नेक्स्ट, आपने देखा वूल और जो सिल्क होती है वो हमें एनिमल से मिलती है, कॉटन और जूट जो है वो हमें प्लांट से मिलती है। इसके बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे कॉटन और जूट के बारे में कि इनको कैसा इन्वायरमेंट चाहिए, कैसा क्लाइमेट चाहिए, किस कंडीशंस में ये ग्रो होती हैं, ये हम आगे देखने वाले हैं। और ये देखते हैं हम जो वूल होती है वो हमें किससे ऑब्टेन होती है और सिल्क जो हमें किससे ऑब्टेन होता है। तो सिल्क होता है हमें कुकून ऑफ सिल्क वॉर्म से। तो ये कुकून जो होता है सिल्क वॉर्म सा, उस उससे हमें सिल्क ऑब्टेन हो जाती है। और वूल जो है हमें बहुत सारे एनिमल से होती है, जैसे कि शिप हो गया, गोट होगी, और साथ में फिर रैबिट हो गए, याक हो गया, कैमल्स हो गए, इन सब से हमें वूल ऑब्टेन होती है। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट पे हम चलते हैं कि जो सिंथेटिक फाइबर्स हैं उनमें कौन कौन से एग्जाम्पल आते हैं। तो आप एक वर्ड याद रख लीजिए, दैट इज़ नैप. नैप क्या क्या मतलब होता है? थोड़ी देर के लिए सोना। मतलब आप रात में सोए नहीं हो बट दिन में आप ऑफिस टाइम में थोड़ी बहुत पाँच मिनट की नैप ले ली आपने, तो उससे आप याद रख सकते हैं नैप का मतलब क्या होता है। इसमें हम देखेंगे नैप है, ये सारे ट्रिक है ये आपके लिए सिंथेटिक फाइबर्स को याद रखने की। Nap, N stands for nylon, A stands for acrylic and P stand for polyester. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब हम नेक्स्ट चलते हैं कि हमें ये जो कॉटन ऑब्टेन हुआ है कॉटन प्लांट से और उसके बाद जो हमें ये धागा बनना है उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं। तो सबसे पहले आता है जब फाइबर से यार्न बनता है उस प्रोसेस को हम बोलते हैं स्पिनिंग। क्या बोलते हैं? स्पिनिंग। स्पिनिंग क्या होता है? फाइबर से धागा बनाना, ठीक है। ये धागा किस प्रोसेस से बना है? स्पिनिंग प्रोसेस से धागा बना है, ठीक है। इतना समझ आया। इसमें कौन कौन से डिवाइसेस यूज़ की जाती है मेनली? तो वो की जाती है टकली और दूसरा होता है चरखा। अब मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, जो चरखा है वो इंडिया में किस महान हस्ती ने इनको पॉपुलर किया था? तो वो थे महात्मा गांधी। और इन्होंने ही, इनके ही वजह से 1956 में, कब? 1956 में एक कमी के वी आई सी को एस्टेब्लिश किया गया था, जो जो थी Khadi village and industry commission, जो कि 1956 में एस्टेब्लिश हुई थी। और चरखे को किसने पॉपुलर किया था? ये किया था महात्मा गांधी ने। और जो स्पिनिंग प्रोसेस होता है, जो ये हमें धागा मिलता है, ये हमें आ, किस मशीन की हेल्प से बनता है? ये बनता है टकली की हेल्प से। और टकली का दूसरा नाम भी होता है जिसको हम हैंड स्पिंडल बोलते हैं, और ये चरखे की वजह से भी बन जाता है। तो आई होप आपको स्पिनिंग क्लियर हो गया होगा। अब हम नेक्स्ट चलते हैं इस धागे से, ठीक है, जो मैंने अभी टी शर्ट पहन रखी है वो कैसे बनी होगी, तो उस प्रोसेस को हम बोल सकते हैं, ये इसमें दो प्रोसेस होते हैं मेनली, वीविंग और नीटिंग। तो धागे से जब हमें कोई फैब्रिक, फैब्रिक का मतलब होता है क्लोथ्स, जब धागे से फैब्रिक बनता है तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं वीविंग या फिर नीटिंग। अब ऐसे ही दो धागों का यूज़ किया जाए, ठीक है, और फिर कोई कपड़ा बनाया जाए तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं वीविंग। तो वीविंग में क्या होता है, टू सेट्स ऑफ यार्न को यूज़ किया जाता है। और नीटिंग में क्या होता है, नीटिंग में सिर्फ एक सिंगल जो यार्न है, सिंगल धागा है, उसकी हेल्प से ही कपड़ा बनाया जाता है, उसको हम बोलते हैं नीटिंग प्रोसेस। तो आई होप आपका कपड़ा बन चुका है, हमने ये देख लिया। अब आपको नेक्स्ट एक प्रोसेस होता है, हमें पता चलेगा जो ये कॉटन है ये हमें प्लांट से कैसे ऑब्टेन हुई है। तो फर्दर हम देखेंगे कि कॉटन प्लांट से हमें कॉटन कैसे मिलती है, और उसके लिए जो कॉटन प्लांट्स की, जो कॉटन प्लांट होते हैं उनमें जो सीड्स होते हैं उनसे हमें जो फाइबर मिलता है उस प्रोसेस को हम गिनिंग बोलते हैं। इसको हम थोड़ा डिटेल में देखने वाले हैं। सो पहले इसको क्लियर करते हैं यहाँ से।
हमने देखा फाइबर से धागा बनाया स्पिनिंग की प्रोसेस से, जो कि टकली और चरखे की वजह से होता है। चरखा किसने पॉपुलर किया था? गांधी ने। KVIC कब एस्टेब्लिश हुई थी? 1956 में। और अब हम देखेंगे कि धागे से हमने फैब्रिक देखा, दो प्रोसेस से बनता है, वीविंग और निटिंग से। वीविंग का मतलब होता है टू सेट्स ऑफ यार्न को यूज़ करके जब कपड़ा बनाते हैं उसको हम वीविंग बोलते हैं। अब वी वी डब्ल्यू ई इसमें ऑलरेडी वी आया हुआ है, वी का मतलब होता है एक से ज़्यादा, तो आप इससे याद रख सकते हैं। इस, इसको हाईलाइट कर लीजिए कर लीजिएगा। वी का मतलब टू सेट्स ऑफ यार्न और निटिंग का मतलब होता है सिंगल यार्न से जब कोई कपड़ा बनाया जाए। अब हम देखते हैं कॉटन प्लांट, ठीक है। अब जैसे देखो ड्राइंग के साथ थोड़ा बियर कीजिएगा, ये कॉटन का प्लांट है, ओके। यहाँ पे जैसे ही फ्रूट आता है तो ये जो फ्रूट होता है ना कॉटन प्लांट का, ये लेमन साइज़ का फ्रूट होता है। और लेमन साइज़ का फ्रूट जब ये मैच्योर होता है तो ये एकदम से ये ऐसे ऐसे बर्स्ट हो जाता है, ठीक है, बर्स्ट हो जाता है। बर्स्ट होने के बाद इसमें से निकलता है एक सीड और इस सीड के चारों तरफ फाइबर ऐसे ऐसे फाइबर लिपटे हुए होते हैं, ठीक है। अब इस फाइबर को सीड से अलग करना है, सीड को यहाँ पे और फाइबर को हमें इससे अलग करना है, मतलब ये हमारे फाइबर हैं। तो जो ये सीड होता है और जो ये फाइबर्स होते हैं इनको अलग किया जाता है। तो जब अलग किया जाता है इस प्रोसेस को हम बोलते हैं गिनिंग ऑफ कॉटन। और ये किससे होता है? बाय कॉम्बिंग। मतलब जैसे हम अपने हेयर्स को कॉम्ब करते हैं ना, ऐसे ही सीड्स को कॉम्बिंग किया जाता है और फिर हमें उससे फाइबर ऑब्टेन होता है और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं गिनिंग ऑफ कॉटन। तो आई होप आपको ये गिनिंग ऑफ कॉटन भी क्लियर हो गया होगा। एक बार कंक्लूड कर लेते हैं थोड़ा सा। Two types of fibre, natural and synthetic. Natural में हमने देखा प्लांट से जो हमें ऑब्टेन होते हैं, for example cotton and jute. And second हमने एनिमल से देखा सिल्क एंड वुल। जो वुल होता है वो एनिमल से ऑब्टेन होता है, जैसे कि याक, कैमल्स। एंड जो सिल्क है वो हमें कोकून ऑफ सिल्कवॉर्म से ऑब्टेन होता है। नेक्स्ट प्रोसेस हमने देखा कि जो हमने ये कॉटन ऑब्टेन किया है, फाइबर जो ऑब्टेन किया है, इससे जो हमने धागा बनाया है, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं स्पिनिंग। और देन इस धागे से यूज़ करके हमने जो ये टी शर्ट बनाई है, जो भी हम कपड़ा बनाते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं वीविंग या फिर निटिंग। वीविंग में क्या होता है? Two sets of yarn. Knitting में क्या होता है? सिंगल सेट ऑफ यार्न। और उसके बाद हमें कपड़ा मिल जाता है। और जो स्पिनिंग होती है वो किसकी हेल्प से होता है? स्पिनिंग होती है टकली और चरखे का यूज़ करके। चरखे को किसने फेमस किया था? गांधी ने फेमस किया था। और KVIC कब एस्टेब्लिश हुआ था? 1956 में एस्टेब्लिश हुआ था। तो ये था पूरा प्रोसेस। और नेक्स्ट हमने देख लिया कि हमें कॉटन प्लांट से कॉटन जो बॉल्स होती हैं उनसे हम कॉटन किस प्रोसेस से ऑब्टेन करते हैं? गिनिंग प्रोसेस से ऑब्टेन करते हैं। तो ये हम देख चुके हैं। अब हम एक बार देखते हैं कि कॉटन और जो जूट होता है वो कैसे, किन कंडीशंस में ग्रो करता है। आपने सुना होगा थ्री टाइप्स ऑफ क्रॉप्स होती हैं, sorry three types of crops होती हैं। एक तो खरीफ होती है, देन रबी क्रॉप होती है, देन जायद क्रॉप होती है। तो आपको बताना है कॉटन जो है किस तरह की क्रॉप है। आपके लिए सेकंड क्वेश्चन है इस वीडियो का। तो हमने देखना है कि जो कॉटन है वो कैसे कंडीशंस में ग्रो करता है। सबसे पहले इसको चाहिए ब्लैक सोइल, जिसको हम रिगर सोइल भी बोल देते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है? ब्लैक सोइल या फिर rigger soil. Second point is climate कैसा चाहिए इसको? वार्म क्लाइमेट। तो ये दो कंडीशन आपको याद रखनी है। ग्रो कैसे करता है, हम फाइबर कैसे ऑब्टेन करते हैं, गिनिंग प्रोसेस से करते हैं। तो जो प्रोसेस होता है गिनिंग, वो भी आपको समझ आ गया होगा क्या होता है। तो ये तीन मेन पॉइंट्स है जो कि आपको पता होने चाहिए। साथ में आपको बताना है कि कॉटन जो है कौन सी टाइप की क्रॉप है, खरीफ है या रबी है या जायद है। नेक्स्ट पॉइंट है जो है आपका वो है जूट के लिए। सेकंड पॉइंट इज जूट. तो जूट जो होता है वो हमें किससे ऑब्टेन होता है? उसकी स्टेम से, ठीक है। सेकंड पॉइंट इज कैसे सोइल चाहिए इसको ग्रो करने के लिए? Let me write here, loamy soil. और लोमी सॉइल जो होता है ना वो मिक्सचर होता है सैंड का, क्ले का और सिल्ट का। किसका मिक्सचर होता है? Sand plus silt plus clay. और इसमें जूट जूट प्लांट को ग्रो कराया जाता है। और ये इंडिया में मेनली कहाँ पे फेमस है? ये है असम में, वेस्ट बंगाल में और बिहार में, जहाँ पे जूट प्लांट को ग्रो कराया जाता है। तो हम ये देख चुके हैं। और नेक्स्ट जो है इसको ग्रो कब किया जाता है, इसको कल्टीवेट कब किया जाता है? तो इसको कल्टीवेट किया जाता है रेनी सीजन में। कब कल्टीवेट किया जाता है? रेनी सीजन में।
सो, हमने कॉट और जूट दोनों का देख लिया। हमने कॉट जो है वो ब्लैक सॉइल और रेगर सॉइल चाहिए उसको, और साथ में वार्म क्लाइमेट चाहिए, मतलब गर्म क्लाइमेट थोड़ा। और जो प्रोसेस होता है सीड से धागा फाइबर ऑब्टेन करने का, उसको हम गिनिंग प्रोसेस बोलते हैं। और जो जूट प्लांट है उसकी स्टेम से हमें जूट मिलती है, और ये मेनली रीजन रेनी सीजन में कल्टीवेट इसको कर लिया जाता है। और ये ग्रो कहाँ पे की जाती है? मेनली इंडिया में, असम में, वेस्ट बंगाल में और बिहार में। असम जो है आपका ये नॉर्थ ईस्टर्न में पड़ता है, वेस्ट बंगाल भी आपका नॉर्थ ईस्ट की तरफ ही है, मतलब थोड़ा सा साइड उसके पहले ही आ जाता है, बिहार नॉर्थ में पड़ता है। तो आपको ये सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाने चाहिए। नेक्स्ट जो पॉइंट हमने देखे थे, हाँ, फिर आपके लिए एक मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि जो हाई क्वालिटी की जूट है वो कौन सी कंट्री में ऑब्टेन होती है। तो हाई क्वालिटी की जो जूट है वो होती है बांग्लादेश में। कहाँ पे होती है? बांग्लादेश में। तो आपको ये याद रखना है, हाई क्वालिटी जूट कहाँ पे मिलती है? बांग्लादेश में। उसके बाद जो एक एंशियंट रिवर होती थी, नील रिवर, वहाँ पे कॉटन प्लांट्स को ग्रो कराया जाता था, और साथ साथ में एक प्लांट और था जिसको हम बोलते हैं फ्लेक्स, और इस फ्लेक्स प्लांट से भी फाइबर ऑब्टेन होते थे और इससे भी धागा बनता था। तो आपको ध्यान रखना है फ्लेक्स क्या है, flax is also a plant जिससे हमें फाइबर मिलते हैं। तो I hope आपको जो ये चैप्टर है टोटली क्लियर हो गया होगा। हमने इसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें देखी हैं, कंक्लूड हमने कर ही लिया। Two types of fibre, natural and synthetic. Natural में cotton, jute and wool and silk, and then synthetic में आ जाता है polyester, acrylic and nylon. And then हमने देखा कि जो ऑब्टेन uh, करने का प्रोसेस होता है, जो कॉटन ऑब्टेन होता है हमें फाइबर की फॉर्म में, उसको हम गिनिंग बोलते हैं। एंड then हमें फाइबर से जब हमें धागा ऑब्टेन होता है इसको हम स्पिनिंग बोलते हैं। और स्पिनिंग को चरखे की हेल्प से किसने पॉपुलर किया था? गांधी ने पॉपुलर किया था, और इनकी वजह से ही के वी आई सी एस्टेब्लिश हुआ था 1956 में। देन हमने देखा धागे से टी शर्ट कैसे बनती है। ये दो प्रोसेस यूज़ होते हैं, वीविंग और निटिंग। वीविंग में वी आ रहा है तो हम पता कर सकते हैं कि ये टू साइड्स ऑफ यार्न से यूज़ करके कपड़ा बनाया जाता है, उसको वीविंग बोलते हैं, और सिंगल साइड को यूज़ करके बनाया जाता है तो उसको निटिंग बोलते हैं। एंड में हमने देखा कॉटन प्लांट के लिए कौन सी मिट्टी चाहिए, ब्लैक सॉइल और रेगर सॉइल, और क्लाइमेट वार्म क्लाइमेट होना चाहिए। एंड then जो जूट होती है वो रेनी सीजन में कल्टीवेट की जाती है, और मेनली जो है ये कौन से स्टेट्स में मिलती है? असम में मिलती है, बिहार में मिलती है और वेस्ट बंगाल में मिलती है।
एंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो जूट है वो किस कंट्री की हाईएस्ट क्वालिटी जूट मिलती है, तो वो है बांग्लादेश। और फिर हमने देखा कि जो फ्लैक्स है वो भी एक तरह का प्लांट ही होता है, जैसे कॉटन का होता है, और उससे भी हमें फाइबर ऑब्टेन होता है। सो आई होप आपको ये चैप्टर क्लियर हो गया होगा। और ऑलरेडी हम सिक्स क्लास के first and second chapter complete कर चुके हैं, तो अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो जाके देखिएगा और अपनी बेसिक कंसेप्ट्स को क्लियर करिए। धीरे धीरे हम अप टू टेंथ स्टैंडर्ड इनको क्लियर करने वाले हैं। Thank you, have a good day.